सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां कैसा रहेगा आपका दिन सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी वक्त का खास होना जरूरी नहीं है, खास के लिए वक्त होना जरूरी है यदि सफलता एक शुन्दर पुस्प है तो विरम रता उसकी सुगंद जिन्दगी में जो चाहो हासिल कर लो बस इतना ख्याल रखना की आपकी मंजिल का रास्ता लोगों के दिलों को तोड़ता हुआ ना गुजरे आज का पंचांग 17 जुन 2020 दिन बुद्ध्ध्वार असार माश के क्रिश्न पक्ष के एकाद शिति थी सुबा साथ बचकर पचास मिलट तक रहेगी इसके उपरांथ 12 शितिति प्रारम हो जाएगी अश्वीनी नामक नक्षत्र सुबा 6 बचकर 4 मिलट तक रहेगी इसके उपरांथ भरनी नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज कर आहुकाल अर्थात असुपसम में दो पहर 12 बचकर 21 मिलट से दो बचकर 2 मिलट तक रहेगा आज कर कोई अभिजीत महुरत नहीं है अगर आज आप सुपकाम करने जा रहे हैं तो कल के लिए टाल दे आज अंद्रमा मेश राशी पर संचार करेगी और आशूर्य मिधु राशी पर रहेंगी संहरा से 17 जुन 2020 दिन बुद्धवार जीवन में बदलती हमाई इतनी मजबूत है कि यह आपके काम और रिस्ते को नए अर्थ देगी सारवचनिक संबन आपके समय का एक बड़ा हिस्सा ले सकती है लेकि इन से लाब होगा विदेशी वैपार या रिस्ते बनने का योग है देड़ता और कुशलता चैसी गुर्ट सबसे मुल्यवान है कि तो उन लोगों के लिए जो भीड़ से अलग चलती है समय में परिवर्ता ना रहा है लाबदायक पर इस थीत्यां बन रही है परन्तो इस बात का ध्यान रखे कि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही फायदा होगा अर्थात कर्म प्रधान तो हो नहीं पड़ेगा आपके अंदर बहुत उर्शा है उसका उप्योग करने की बस जरूरत है अच के दिन आपके लिए अपनी क्रियेटिविटी का पूरा उप्योग करने का है इस सुर्शा को उचे दिसप्रदान करेंगे तो लाब होगा इसके साथ साथ आज यह भी आव़श्यक है कि आप प्रियास करने के साथ प्रियास को फलित होने का भी मौका दे धहरे और शययम से काम ली धनलाप के योग हैं किसी भी प्रकार की कमी ना होने दी केवल अपने वैभार में शययम बनाए रखी किसे अधिनस्त करमचारी से बाद भी बाद के इस्तिती पैदा ना करी कोई केस भी बन सकता है कहीं जाते समय रास्ते में अपनी चीजों को सम्हाल कर रखें कहीं खोजानी की संभावना है लव लाइफ की बात करें तू जीवन में आए बदलाव रिस्ते को नए अकार देते हैं अज लोगों से मिलने जुलने में आपका अधिक समय व्यतित होग और इससे आप उनसे मजबूती से जुड़ेंगे जिनसे आपका प्यार का रिस्ता और उनसे कुछ मद्वेद हो शकते हैं इसलिए अपने साथी का द्यान अपनी और आकरशित करने के लिए उन्हें कोई सप्राइज दे करियर की बात करें तू बदलाव की हवा आशाप की तरफ बह रही है और शाथ में ला रही है सोभाग्य विदेशी वैपार और शम्मन भी आपके भविश्यमी हैं इस चरण में आपके और दूश्रे लोगों के बीच लंबे रिस्ते बनने वाली हैं आज सारवजनिक संबन आपका ज़्यादा तर समयलेंगी भूले ना की फसल के लिए सबसे पहले बीच बोनच जरूरी है शेहत की बात करें तू ज़े आपको अपने परिवार वालों की सेहत कर प्रति शौधानी बरतनी होगी चिंता की कोई बात नहीं है बिस इतना ध्यार रहे के आप उन्हीं सालाना ज़ाच के लिए लेकर जएं आपको उनके तरफ प्यार और रुजान देकर उन्हें अच्छा लगेगा आपका स्वास्तर ठीक रहेगा आज का उपाएं आज अब गाय को हरी घास खिलाएं या हरी शबजी खिलना है दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही आपका दे शुग हूँ